Subscribe कीजिए Infotech talks informative technical videos के लिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले।
So welcome back to my channel guys, मैं हूं आपका दोस्त bhasker verma, लेके आया हूं CSS series की एक और वीडियो। दोस्तों हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो चल रहा है सिलेक्टर्स इन CSS, जिसके अंदर हम तीन जो इनिशियल हैं ये Element, ID and universal तीनों डिस्कस कर चुके हैं। आज के वीडियो में हम क्लास और ग्रुपिंग सिलेक्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो कोड एडिटर के ऊपर हम फटाफट से आ जाते हैं, ठीक है। ये मैंने टॉपिक का नाम दे रखा है टाइटल के अंदर। Then elements हम यहाँ पे ले लेते हैं कुछ एक, हेलो there, then H3 ले लेते हैं, my name is, then एक P ले लेते हैं और अलग टाइप का एलिमेंट हो जाएगा, ठीक है। चार एलिमेंट मैंने ले लिए, H1, H2, H3 and P, ठीक है। इनके ऊपर हम जो है स्टाइलिंग करेंगे। उप्स, कंट्रोल S कर दिया, ठीक है। चार एलिमेंट हो गए हमारे। तो अब क्या है, फर्स्ट हम जो ग्रुपिंग डिस्कस करने वाले थे ना, तो ग्रुपिंग के बारे में बात कर लेते हैं। ग्रुपिंग कुछ नहीं है, जैसे कि नाम से पता लग रहा है ग्रुप, तो ये Element Selector का ही टाइप है, बट इसके अंदर एलिमेंट्स का ग्रुप होगा पूरा का पूरा। फॉर एग्जाम्पल आपको स्टाइल करना है, किस किस को करना है, H1 को करना है, H3 को करना है एंड P को करना है, ठीक है। क्या देनी है प्रॉपर्टी इनकी, कलर देनी है और आपको रेड देना है। तो इस तरीके से आप एक ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स बना सकते हो, ठीक है। सब एलिमेंट्स को उठाया मैंने, कॉमा लगा के उनका ग्रुप बना दिया, that's it. ये है ग्रुपिंग का, और इसके अलावा कुछ नहीं है, ठीक है। आए यहाँ पे रिफ्रेश किया, देखो जिस इसको आपने सिलेक्ट किया था उसका कलर चेंज हो गया। हमने H2 छोड़ा था तो H2 ऐसे का ऐसे रखा हुआ है, ये देखिए, ठीक है। तो ये था आपका ग्रुपिंग का। अब बात आ जाती है class selector की, ठीक है। class selector की अब बात आती है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये CSS के अंदर, तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं। अब क्या होता है, एग्जाम्पल देता हूँ। सबसे पहले ज़रूरत कहाँ पे पड़ती है क्लास की, ठीक है। जब एक वेबसाइट ओपन कर लेते हैं जिससे आप सब लोग बहुत भली भांति परिचित हैं, facebook.com। इसके साइन अप फॉर्म के ऊपर हम आते हैं। साइन अप फॉर्म के अंदर आपको दिख रहा है ये इनपुट मेथड्स हैं। फॉर्म के ऊपर इनपुट मेथड्स ही होते हैं, आपको जितना पता है, क्योंकि हम यूज़र से इनपुट लेते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर इनपुट मेथड है, देखो ये टेक्स्ट बॉक्स हैं, इनके अंदर प्लेस होल्डर हैं, जो हिंट देने के लिए लिखा है मोबाइल नंबर और email address, new password. Then उसके बाद ये कैलेंडर आ गया, ठीक है। यहाँ पे डेट है, यहाँ पे मंथ है, यहाँ पे ईयर है। Then उसके बाद रेडियो बटन आ गया, मेल फीमेल कस्टम, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो इसके अंदर आप कॉमन चीज़ बहुत सारी देखेंगे, ठीक है, बहुत सारी कॉमन चीज़ देखेंगे। जैसे ये आपको बॉक्स दिख रहे हैं, ठीक है, इसके अंदर जो इन्होंने आउटलाइन ली हुई है, ये बॉर्डर जो लिया हुआ है, इन बॉर्डर का साइज सेम है, इसका भी इन 6 के 6 का बॉर्डर साइज सेम है। Then in ये जो टेक्स्ट बटन, ये आपके टेक्स्ट जो बॉक्स हैं इनका साइज सेम है। Then ऊपर वाले ये जो बॉक्स है इनका साइज सेम है। इनके अंदर फॉन्ट जो दिख रहा है आपको, फॉन्ट की फैमिली, फॉन्ट का साइज, ये सब सेम है, दिख रहा है। फर्स्ट नेम, मोबाइल, इन सबका फॉन्ट साइज सेम है, ये फीमेल मेल जितने भी देखोगे आप। तो जब आपको एक ही टाइप की प्रॉपर्टी बार बार अलग अलग जगह पे यूज़ करनी होती है तो आप हर जगह उसको बार बार अलग से डिफाइन नहीं करते, आप उसका एक सेट बना लेते हो अलग से और उसको बार बार कॉल करते रहते हो ताकि वो प्रॉपर्टी वहाँ पे अप्लाई होती रहे। तो वहाँ पे क्लास का यूज़ होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं एक क्लास बना लूँगा फॉन्ट साइज़ और फॉन्ट फैमिली के नाम की, और उसके अंदर ये साइज़ और ये फैमिली दे दूंगा, ठीक है। उसके बाद जितने भी मैं ये टेक्स्ट बॉक्स वगैरह बनाऊंगा, ये रेडियो बॉक्स बनाऊंगा, जितनी भी जगह बनाऊंगा ना, तो वहाँ पे उस क्लास को कॉल कर लूँगा और उस क्लास का जो फॉन्ट साइज़ है और फॉन्ट की फैमिली है वो कॉल हो जाएगी और वहीं पे वही अप्लाई हो जाएगी। तो ऐसे क्लास का यूज़ होता है। डिफाइन करने का तरीका सेम होता है, सॉरी सेम बोल रहा हूँ, जैसे आईडी के अंदर हैश यूज़ करते हैं हम, ठीक है, यूनिवर्सल के अंदर स्टार यूज़ करते हैं, उसी तरीके से आपका इसके लिए पीरियड यूज़ होता है, यानी डॉट डिफाइन करने के लिए। डॉट लगाया यानी डिफाइन कर दिया, किस चीज़ को किया, क्लास को, क्लास का नाम रखेंगे, ये आपका रेड क्लास मैंने नाम रख दिया, ठीक है। तो करली ब्रेसेस यूज़ करेंगे, कलर प्रॉपर्टी देंगे, रेड कलर दे देंगे। हमने क्लास बना ली रेड नाम की जिसकी प्रॉपर्टी है रेड कलर। अब जहाँ जहाँ पे आपको ज़रूरत हो वहाँ वहाँ पे इस क्लास को कॉल कर लो। को कॉल करने का तरीका क्लास एट्रीब्यूट, क्लास एट्रीब्यूट डालेंगे, ठीक है, और यहाँ पे जो डबल कोट्स आया हुआ है इसके बीच में क्लास का नाम लिखेंगे। एक चीज़ ध्यान रहे, डॉट सिर्फ डिफाइन करने के लिए किया है लेकिन क्लास का नाम रेड ही रहेगा, ठीक है, ये डॉट यहाँ पे नहीं आएगा। तो आपने क्या किया, आपको इस एलिमेंट के ऊपर इस क्लास की प्रॉपर्टी लगानी है, तो आपने क्लास एट्रीब्यूट यूज़ करके क्लास को यहाँ पे कॉल करवा दिया, इसका नाम लिख दिया। अभी क्या होने वाला है कि जिस एलिमेंट के अंदर आपने क्लास को कॉल किया है उस एलिमेंट के ऊपर क्लास की प्रॉपर्टी आ जाएगी। देखिए आ गया, हेलो रेड कलर का आ गया, बाकी सब प्लेन है। डन। इस तरीके से आप मल्टीपल जगह पे क्लासेस को यूज़ कर सकते हैं। आपको H3 में चाहिए, आप H3 में इसे कॉल करवाओ, ठीक है, ये आ गया। जहाँ जहाँ पे कॉल करवाओगे क्लास उसकी प्रॉपर्टी लगती जाएगी। एक चीज़ और, आपको मान लो आपने क्लास कई जगह कॉल करवा रखी है, मान लो आपने इन तीनों में कॉल करवा दी, बट आपको बाद में कुछ चेंजेस करने हैं और आपको लगा कि मुझे एक स्पेसिफिक एलिमेंट के अंदर ही क्लास की इफेक्ट चाहिए, दूसरी जगह नहीं चाहिए। मान लो आपको सिर्फ H2 के अंदर क्लास की वैल्यू चाहिए, क्लास की प्रॉपर्टी चाहिए, आप चाहते हो कि H1 में वो प्रॉपर्टी ना लगे, H3 में ना लगे, मुझे सिर्फ H2 पे चाहिए। तो यहाँ पे चेंजेस करने के बजाय आप क्या करोगे, सीधा यहाँ पे h2 लिख दोगे। अब क्या होगा, आपने स्पेसिफिक एलिमेंट के ऊपर इस क्लास को अप्लाई किया है कि भाई ये रेड क्लास चाहे कहीं भी लगी हो, लेकिन आपको इसका इफेक्ट चाहिए सिर्फ h2 के ऊपर, ठीक है। तो अब इससे क्या फ़र्क होगा, सेव कर लिया, रिफ्रेश करके दिखाऊंगा। देखो क्लास यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, बट इफेक्ट सिर्फ इस पे पड़ा है क्योंकि आपने ऊपर स्पेसिफाई कर दिया कि भाई मुझे जो क्लास का इफेक्ट है सिर्फ h2 पे ही लगाना है और कहीं पे क्लास का जो है इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए। तो इस तरीके से आप एलिमेंट को मेंशन कर सकते हो क्लास से पहले, ताकि वो स्पेसिफिक एलिमेंट पे लग जाए, ठीक है। अभी तक मैंने विद इन शीट एग्जांपल आपको दिया है, अगर मैं आउटसाइड की बात करूँ, अगर CSS के थ्रू कैसे होगा ये, तो सिंपल सा है, आपको स्टाइल नाम की चीज़ नहीं रखनी है मेन पेज पे, ठीक है। आपको जस्ट क्या करना है, अपने CSS को लिंक करवाना है। इंडेक्स को आपने लिंक कर दिया, then ये जो भी आपने स्टाइलिंग की है, जो भी आपने प्रॉपर्टीज़ वगैरह लगाई है, वो आप सीधा CSS के अंदर आप मेंशन कर दोगे। आपको कोई स्टाइल की ज़रूरत नहीं है। आपने सीधा डाला h2.red और यहाँ पे आपने कर दिया, CSS को लिंक कर दिया, तो ये आपका एक्सटर्नली आपने CSS apply किया है इसके ऊपर, ठीक है। ये देखिए है ना अभी भी इफेक्ट इसके ऊपर। तो इस तरीके से, क्योंकि मैं एग्जांपल मैं फाइल को ओपन कर लेता हूँ, बट मैंने आपको एग्जांपल नहीं दिया एक्सटर्नल किस तरीके से करते हैं। तो इस तरीके से एक्सटर्नल होता है, यानी विद इन डॉक्यूमेंट करोगे तो आप स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज़ करोगे या स्टाइल एलिमेंट का यूज़ करोगे, बट जब एक्सटर्नली आप करोगे तो आपको स्टाइल लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपने सीधा CSS को लिंक किया लिंक के थ्रू, ठीक है, और सीधा CSS के अंदर अपना स्टाइलिंग करना शुरू कर दिया। तो दोस्तों ये था आज का अपना टॉपिक ग्रुपिंग और क्लास। आशा करता हूँ आपको टॉपिक समझ में आया होगा और उम्मीद रखता हूँ आप प्रैक्टिकली ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.